हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं हूं आशीष कुमार और स्वागत है आपका Generalknowledgewallah चैनल में। दोस्तों, आज कितना महत्वपूर्ण दिन है ये आप जानते ही हैं। दोस्तों, आज 5th June World Environment Day है। जान रहे हो कि नहीं जान रहे हो? आज भूल तो नहीं गए आज का दिन? दोस्त, आज का दिन भूलना मत, विश्व पर्यावरण दिवस आज ही है। दोस्तों, आज का दिन हमारे लिए, हर एक इंसान के लिए, हर जीव जंतु के लिए कितना इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आज अगर आप एक पेड़ लगा दो ना, कितना जीवन बच सकता है दोस्तों, इसीलिए इम्पोर्टेंट है ये। दोस्तों, अगर आपको हरियाली देखना पसंद है तो हरियाली आपको खुद लाना पड़ेगा दोस्तों, हर एक एक कदम आपको उठाना पड़ेगा दोस्तों। आज का वीडियो के बारे में हम थोड़ा सा नॉलेज आपके लिए लेके आए हैं दोस्तों, थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन लेके आए हैं। आज 5th June है ना, इसके बारे में, World Environment Day है ना, इसके बारे में लेके आए हैं दोस्तों। आप बिल्कुल मेरे साथ बने रहो दोस्तों। थोड़ी सी बात करते हैं पहले कि हम अपनी ज़रूरतों को पूरा करते करते हमने प्रकृति पर्यावरण को कब कितना बर्बाद कर दिया ना, पता ही नहीं चला। और इतना ही नहीं, इसका खामियाजा भी हम लोग भुगत रहे हैं। अभी अभी हाल ही हाल में देखो, देखो ना, इधर साइक्लोन आ गया, तो ये सब तो आपको लगता होगा प्राकृतिक आपदा है, लेकिन आप प्राकृतिक के साथ छेड़छाड़ कर रहे हो ना, इसी का खामियाजा भुगत रहा है। कहीं सूखा पड़ जाता है तो कहीं बाढ़ आ जाता है, और बाढ़ भी ऐसा आता है ना, तबाही मचा के चला जाता है। तो कई बार भूकंप आ जाता है मेरे दोस्तों। तो दोस्तों, ये सब बातें आपको शायद भली भांति पता है दोस्तों, टेंशन नहीं लेने का। आज का जो है जानकारी मैं वो आपको देता हूँ दोस्तों। जैसा कि आप जानते हैं कि विश्व पर्यावरण दिवस, लेकिन क्या आप जानते हैं ये कब शुरू हुआ था और क्यों शुरू हुआ था, क्या था इसका मकसद, क्या था? ठीक है, तो मैं बताता हूँ, बस छोटा सा वीडियो है, थोड़ा सा देख के जाना, शायद आपके एग्जाम में या कहीं जीवन में काम आ जाए। दोस्तों, बात करते हैं विश्व पर्यावरण दिवस पर्यावरण की सुरक्षा और संरक्षण के लिए पूरे विश्व में मनाया जाता है। इस दिवस को मनाने की घोषणा संयुक्त राष्ट्र ने पर्यावरण के प्रति वैश्विक स्तर पर यानी विश्व स्तर पर राजनीतिक और सामाजिक जागृति लाने के लिए वर्ष 1972 में की थी। इसे 5 जून से 16 जून तक संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा आयोजित विश्व पर्यावरण सम्मेलन में चर्चा के बाद शुरू किया गया था। 5 जून 1974 को पहला विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया। जी हाँ दोस्तों, इतना आपको पता होना चाहिए, ये एकदम बेसिक इंफॉर्मेशन है, यानी आज से छियालीस वर्ष पहले 1974 में 5 जून 1974 को पहला जो हमारा Environment Day विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया था, उसी दिन से शुरुआत हो गई थी। दोस्तों, इसका इतिहास ये भी कहता है कि उन्नीस सौ सतासी में जो इस, इसका केंद्र होता है एक ठो, वहाँ पे जो मनाया जाता है, वहाँ पे आयोजन किया जाता है सभा का, तो इसका जो उन्नीस सौ सतासी में इसका केंद्र को बदलते रहने का सुझाव सामने आया, ठीक है, और उसके बाद से ही इसके आयोजन के लिए अलग-अलग देशों को चुना जाता है। इसमें हर साल 143 से अधिक देश हिस्सा लेते हैं और इसमें कई सरकारी, सामाजिक और व्यावसायिक लोग पर्यावरण की सुरक्षा, समस्या आदि विषय पर बात करते हैं। जी हाँ दोस्तों, अब इसका महत्व क्या है? तो इसका महत्व है पर्यावरण को सुधारने के लिए यह दिवस कितना महत्वपूर्ण है ये तो हम जानते ही हैं, जिसमें पूरा विश्व रास्ते में खड़ी चुनौतियों को हल करने का रास्ता निकालता है। जी हाँ दोस्तों, आज एक सभा आयोजित हुई है। लोगों में पर्यावरण जागरूकता को जगाने के लिए संयुक्त राष्ट्र द्वारा संचालित विश्व पर्यावरण दिवस दुनिया का सबसे बड़ा वार्षिक आयोजन है। समझ गए? याद रखना, इसका मुख्य उद्देश्य हमारे प्रकृति की रक्षा के लिए जागरूकता बढ़ाना और दिन प्रतिदिन बढ़ रहे विभिन्न पर्यावरणीय मुद्दों को देखना है। समझ रहे हो? तो दोस्तों, आज का जानकारी जो था इतना ही था। दोस्तों, आपको सोचना चाहिए कि जो हम इस तरह संसाधनों का बर्बादी करते आ रहे हैं दोस्तों, ये प्रकृति के प्रति एकदम विरुद्ध है दोस्तों, क्योंकि आप जितने तेज़ी से संसाधनों का जो बर्बादी कर रहे हो, उससे कहीं ना कहीं हमको बहुत ज़्यादा इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा या पड़ रहा है दोस्तों। आपको थोड़ी सी प्रकृति के प्रति थोड़ा संवेदनशील हो जाना चाहिए दोस्तों, प्रकृति के बारे में सोचना चाहिए दोस्तों। आज World Environment Day है, एक पेड़ लगाओ दोस्तों, मेरे तरफ से एक पेड़ लगाओ, बाकी बात समझदार को इशारा काफ़ी है दोस्तों। जय हिंद दोस्तों। अपने देश को, अपने समाज को, अपने इन्वायरमेंट को, अपना पर्यावरण को सुरक्षित बनाओ और यह आपका काम है दोस्तों, इसका सुरक्षित बनाना। दोस्तों, हर व्यक्ति को जागरूक करो। आप हम जैसे स्टूडेंट अगर जागरूक किसी को नहीं करेंगे तो कौन करेगा। जय दोस्तों, जय हिंद दोस्तों एक बार फिर से, और बाय दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो कर लो ना यार, कर दो, थोड़ा मेरा भी भलाई हो जाए। और इससे मेरे ना जानते हो, इससे मुझे एनर्जी मिलती है, इसलिए करो, लाइक करो वीडियो को। जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से मैं तीन बार बोल दिया ना आज। चलो बाय, मिलते हैं अगले वीडियो में।